तो फिर से ओपन हो चुका है एक न्यू NCD 2023 के साल में और इस बार जो NCD ओपन हो रहा है वो ओपन हो रहा है Edelweiss Financial Services की तरफ से। तो अगर आप NCD में इंटरेस्टेड है और आप NCD में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको इस वीडियो को पूरे अंत तक देखना चाहिए ताकि आपको कंप्लीट डिटेल्स यहाँ पर समझ में आ सके। साथ में आप चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको रेगुलरली इस चैनल पर मिलते ही रहेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले उन लोगों की बात कर लेते हैं जो एनसीडीज़ के बारे में कुछ नहीं जानते। तो देखिए, एनसीडीज़ होते हैं नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स। यहाँ पर कंपनी NCD इशू करके आपसे एक तरीके से लोन ले रही है एक ब्याज दर पर। जैसे कि आप अपने पैसे को किसी को लोन देते हैं तो आप एक इंटरेस्ट इनकम कमाते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर आप जब Edelweiss Financial Services को लोन दे रहे हैं तो यहाँ पर ये इंटरेस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं जो कि 10% तक आपको यहाँ पर मिल सकता है। यहाँ पर आपको हमेशा एक बात ध्यान में रखनी है कि एफडी और NCD investment दोनों काफ़ी ज़्यादा अलग है। एफडी में आप कभी भी अपना पैसा निकाल सकते हैं, लेकिन NCD में जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो आप कंपनी से अपना पैसा नहीं निकाल सकते, लेकिन आप मार्केट में सेल करके निकल सकते हैं। और इसके अलावा एक और बड़ा डिफरेंस है कि यहाँ पर किसी भी तरीके से आरबीआई या फिर किसी भी सरकार की कोई गारंटी नहीं रहती है, इसलिए NCD में बिना कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के आप बिल्कुल भी इन्वेस्ट मत करिए। यहाँ पर कंप्लीट जानकारी आपके पास होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है NCD में इन्वेस्ट करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर कोई गारंटी नहीं है सरकार की, इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट रिस्की हो जाता है। लेकिन अगर आप कंप्लीट जानकारी के साथ इन्वेस्ट करेंगे तो आप 8 से 10% तक का अच्छा खासा रिटर्न कमा पाएंगे इस NCD investment के जरिए। तो यहाँ पर जैसे देखिए, सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं Edelweiss Financial Services के बारे में ही। Edelweiss Financial Services Edelweiss group की एक एनबीएफसी कंपनी है। यहाँ पर ये कंपनी कई सारे फाइनेंशियल रिलेटेड सर्विसेज में डील करती है। जैसे कि एग्जांपल मैं अगर बताऊं तो ये, अ, मर्चेंट बैंकिंग के हिसाब से भी काम करते हैं, स्टॉक ब्रोकर के हिसाब से भी काम करते हैं और कई सारे लोन प्रोवाइडिंग कंपनीज की तरह भी ये काम करते हैं। लेकिन ये जो का, सारा काम है ये अलग-अलग एंटिटीज़ के नाम पर करते हैं। यहाँ पर इस कंपनी की खासियत यह है कि इस कंपनी का जो शेयर है वो भी मार्केट में लिस्टेड है। आप चाहे तो शेयर प्राइस को भी देखकर कंपनी के परफॉर्मेंस के बारे में जानकारी जुटा सकते हैं। अब जैसे देखिए, यहाँ पर बात करते हैं इस NCD related basic issue details के बारे में। तो यहाँ पर ये जो NCD है इसका जो इशू पीरियड है वो है आज से लेकर यानी कि 3 जनवरी से लेकर 23 जनवरी तक के लिए। इन्वेस्टमेंट जो टाइम है वो 10 से 5 बजे तक का है। और यहाँ पर जो टोटल NCD इशू किए जा रहे हैं वो 1 से लेकर 10 तक के सीरीज के NCD इशू किए जा रहे हैं। इसके अलावा जो NCD आपको मिल रहा है वो सिक्योर्ड इन नेचर है, मतलब कुछ ना कुछ कोलैटरल के रूप में रखा गया है। यहाँ पर ये कुछ ना कुछ नॉर्मली इनके जो डेटर होते हैं या फिर जो इनके एडवांसेस होते हैं वो यहाँ पर कोलैटरल के रूप में रखा जाता है। यहाँ पर किसी भी तरीके का टेंजिबल एसेट यानी कि ऐसा कोई एसेट जिसे आप छू और देख सकते हैं वैसा एसेट कोलैटरल के रूप में नहीं रखा जाता, आप ध्यान में रखिएगा।
अब जैसे देखिए बात करते हैं मिनिमम इन्वेस्टमेंट की, तो मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप अगर करना चाहते हैं तो मिनिमम आपको दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने ही पड़ेंगे। बात करें यहाँ पर इशू साइज की, तो जो बेस इशू साइज है वो करीब 200 करोड़ रुपए का है और जो ओवर सब्सक्रिप्शन एक्सेप्ट किया जाएगा वो करीब 200 करोड़ का किया जाएगा। तो इस हिसाब से जो टोटल इशू साइज हो गया इस, इस NCD का वो हो गया 400 करोड़ रुपए का। मतलब ये कंपनी इस इशू के जरिए 400 करोड़ रुपए तक उठा सकती है मार्केट से। यहाँ पर ध्यान में रहे, अगर कंपनी को 400 करोड़ जल्दी मिल जाते हैं तो ये इशू हो सकता है थोड़ा पहले भी क्लोज हो जाए। अब जैसे बात करते हैं रेटिंग की कंपनी की, तो यहाँ पर जो कंपनी को रेटिंग है वो डबल ए नेगेटिव की मिली हुई है क्राइसिल की तरफ से और एक्विट की तरफ से। इन दोनों ने Edelweiss Financial Services को डबल ए नेगेटिव का रेटिंग दिया है। यहाँ पर रेटिंग के हिसाब से कह सकते हैं ठीक ठाक रेटिंग है, लेकिन फिर भी कभी भी रेटिंग पे भरोसा मत करिए। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि पास्ट में ऐसे कई सारे इंसिडेंट्स हुए हैं जहाँ पर ट्रिपल ए रेटिंग के भी कंपनीज डूब चुके हैं और NCD का पैसा भी उनका थोड़ा बहुत डूबा है। जैसे कि एग्जांपल में बताऊं तो DHFL के साथ हो चुका है। अब बात करते हैं यहाँ पर कितने तरीके के सीरीज प्रोवाइड किए जा रहे हैं और हर एक सीरीज का क्या डिटेल्स है, जैसे कि इंटरेस्ट पेमेंट डेट और रिडम्पशन डेट। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप NCD में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपके पास एक डीमेट अकाउंट होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अगर अभी तक आपने कोई डीमेट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अब जैसे देखिए यहाँ पर टोटल 10 सीरीज के NCDs प्रोवाइड किए जा रहे हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं हर एक सीरीज का अपना एक डिटेल्स है। जैसे देखिए फ्रीक्वेंसी ऑफ इंटरेस्ट पेमेंट के हिसाब से देखिए तो यहाँ पर पहला सीरीज एनुअल इंटरेस्ट पेमेंट कर रहा है, दूसरा सीरीज क्यूमुलेटिव यानी कि जब रिडम्पशन होगा तब पेमेंट करेगा, और तीसरा सीरीज मंथली इंटरेस्ट पेमेंट कर रहा है। तो इस हिसाब से यहाँ पर टोटल तीन तरीके के इंटरेस्ट पेमेंट वाले NCDs है। बात करें यहाँ पर टीनर की, यानी कि कब आपको पैसा रिटर्न किया जाएगा, तो उस हिसाब से यहाँ पर मिनिमम दो साल का इन्वेस्टमेंट है और मैक्सिमम दस साल का इन्वेस्टमेंट है। यहाँ पर यहाँ पर बात करें इंटरेस्ट की, यानी कि जो कूपन पेमेंट किया जा रहा है वो मिनिमम यहाँ पर नाइन परसेंट का है और जो मैक्सिमम कूपन पेमेंट है वो करीब दस पॉइंट पैंतालीस परसेंट का है। इसके अलावा एक और एक्स्ट्रा कूपन रेट भी है जो कि थोड़ी देर में मैं आपको बताऊंगा। अब यहाँ पर अगर आप क्यूमुलेटिव में इन्वेस्ट करते हैं तो आपका जो रिटर्न है वो रिडम्पशन के समय मिलेगा। तो इस हिसाब से जो यहाँ पर इफेक्टिव यील्ड है चौबीस महीने वाले में वो नौ परसेंट के आसपास ही है और छत्तीस महीने में नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट और साठ महीने वाले NCD में करीब दस पॉइंट दस परसेंट है। अब देखिए यहाँ पर टोटल दस तरीके के NCDs है और हर एक सीरीज़ का अपना एक डिटेल्स है। अब जैसे देखिए आपको कौन सा NCD सिलेक्ट करना चाहिए, सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए, अगर आप टीनर के हिसाब से देखेंगे तो जो मैक्सिमम टीनर वाला NCD है वो थोड़ा सा रिस्की माना जाता है, इसलिए यहाँ पर कूपन पेमेंट भी ज़्यादा है। और जो लोअर टीनर का NCD है वो थोड़ा सा सेफ माना जाता है, इसलिए कूपन पेमेंट भी कम है। इसके अलावा जो एनुअल इंटरेस्ट पेमेंट वाला NCD होता है compare to monthly interest payment वाला NCD थोड़ा सा रिस्की माना जाता है, तो इसलिए एनुअल इंटरेस्ट पेमेंट और मंथली इंटरेस्ट पेमेंट में भी आपको थोड़ा रेट में डिफरेंस देखने को मिलेगा। और इसके अलावा एक और बात है, यहाँ पर जैसे आपने देखा क्यूमुलेटिव इंटरेस्ट पेमेंट वाला NCD है, जैसे कि यहाँ पर ये सारे क्यूमुलेटिव पेमेंट वाले NCD है। यहाँ पर क्यूमुलेटिव इंटरेस्ट पेमेंट वाला NCD उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकता है जो अपना पैसा पार्क करना चाहते हैं कुछ समय के लिए और हायर टैक्स ब्रैकेट में आते हैं। क्यूमुलेटिव इंटरेस्ट पेमेंट NCD में इन्वेस्ट करने से आप इंडेक्सेशन का बेनिफिट उठा पाएंगे और कैपिटल गेन के हिसाब से आप टैक्स देंगे। और इंटरेस्ट पे आउट वाले NCDs में आपका जो इंटरेस्ट रिसीव होगा वो एज पर टैक्सेबल स्लैब आपके एप्लीकेबल होगा। अब यहाँ पर मुझसे अगर आप पूछोगे कौन सा NCD सीरीज सबसे बेहतर है, तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप 24 महीने से लेकर 60 महीने तक का NCD सिलेक्ट कर सकते हैं। आप हायर टीनर में जाना चाहते हैं तो आप हायर टीनर में भी जा सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आप देख समझ कर जाइए। अब जैसे देखिए यहाँ पर बात करते हैं जो कूपन पेमेंट है वो एक्स्ट्रा किन को मिलेगा। इसके अलावा देखिए जो क्यूमुलेटिव इंटरेस्ट पेमेंट वाला NCD है वो रिडम्पशन के समय में इतना रुपया देगा। यहाँ पर जैसे आप देख पा रहे हैं तेरह सौ सत्रह, ग्यारह सौ अट्ठासी और सोलह सौ अठारह रुपये। अब देखिए अगर आप यहाँ पर रिकॉर्ड डेट यानी कि जब अलॉटमेंट होगा NCD उस समय अगर आप किसी भी तरीके से Edelweiss ग्रुप के किसी भी कंपनी में NCD होल्ड करते हैं या फिर इक्विटी शेयर होल्ड करते हैं और आपने इंटरेस्ट या फिर डिविडेंड पाया है अलॉटमेंट डेट से पहले, तो आप एलिजिबल हो जाएंगे 0.2% का एक्स्ट्रा रिटर्न कमाने के लिए। तो ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा रिटर्न भी है उन लोगों के लिए जो Edelweiss के ग्रुप में थोड़ा इन्वेस्ट करके रखे हैं। अब बात करते हैं आपको यहाँ पर कितना रुपया इन्वेस्ट करना चाहिए। देखिए ये काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल पॉइंट हो जाता है। यहाँ पर मान लेते हैं आपके पास 10 लाख रुपए है इन्वेस्ट करने के लिए और आप इस 10 लाख रुपए पर रेगुलर इंटरेस्ट इनकम या फिर पार्क करके रखना चाहते हैं, तो यहाँ पर इस 10 लाख को मैं सजेस्ट करूँगा आपको 10 से 15 भागों या फिर 20 भागों में या फिर आप अपने हिसाब से डिवाइड कर लीजिए इस 10 लाख रुपए को। और जो एक भाग आपका निकलता है यानी कि एक पार्ट जो है वो एक कंपनी में इन्वेस्ट करिए। यहाँ पर आपको मैं शुरू से ही बताते आ रहा हूँ और अभी भी बता रहा हूँ, मार्केट में कई सारे NCDs है जो कि कई सारे कंपनियों के द्वारा इशू किया जाता है। आप जब अलग-अलग कंपनियों में अपना पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो आपका जो पोर्टफोलियो है वो डाइवर्सिफाई हो जाएगा और डाइवर्सिफाई होने का फ़ायदा ये मिलेगा कि आप थोड़ा सा सेफ पोजीशन पर आ जाएंगे। मान लेते हैं अगर आपके पास 10 लाख रुपए, आपने पूरा 10 लाख एक ही कंपनी में इन्वेस्ट कर दिया और आगे चलकर कोई दिक्कत आ जाती है और तो यहाँ पर आपका पैसा काफ़ी ज़्यादा बुरे तरीके से फंस सकता है। जैसे कि एग्जांपल अगर मैं आपको बताऊं तो श्रेय के साथ आप देख लीजिए, श्रेय में अभी इन्वेस्टर्स का काफ़ी ज़्यादा पैसा फंसा हुआ, उनका रिडेम्पशन भी नहीं हुआ, 2 साल हो चुके हैं लगभग और अभी तक कोई रिडेम्पशन नहीं हुआ, साथ में कोई इंटरेस्ट पेमेंट भी नहीं हो रहा। इसलिए अगर आप डाइवर्सिफाई करके चलते हैं तो आप थोड़ा सा सेफ रह सकते हैं। किसी कंपनी के साथ अगर कोई दिक्कत भी होती है तो बाकी जो कंपनी है वो आपको सेफ गार्ड कर सकते हैं। अब बात करते हैं आप यहाँ पर इन्वेस्ट कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, इन्वेस्टमेंट करने के कई सारे तरीके हैं। आप अपने स्टॉक ब्रोकर को कांटेक्ट करके इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप नेट बैंकिंग आसवा यूज़ करके इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप बॉन्ड इंटरमीडिएरीज के थ्रू भी इन्वेस्ट कर सकते हैं और चाहे तो आप मेरे थ्रू भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में दिए गए link से यहाँ पर जो आपको link मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, आपको सिंपली वहाँ पर रजिस्टर करना पड़ेगा। उसके बाद आपके जो भी इन्वेस्टमेंट रिलेटेड रिक्वायरमेंट्स है NCDs में, वो मेरी तरफ से पूरे किए जाएंगे। तो अगर आप खुद से इन्वेस्ट कर लेते हैं तो वेल एंड गुड, और आप मेरी हेल्प लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए link के थ्रू आप रजिस्टर करिए। उसके बाद मेरी तरफ से आपको हेल्प किया जाएगा NCD में इन्वेस्ट करने के लिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पर कंप्लीट डिटेल्स पता चल गया होगा। अगर कोई डाउट है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करें, आप वीडियो को भी जरूर लाइक करें ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे मिलते रहें।